जोदपूर से खबर जहां पंजाबी सिंगर मिलन गाबा के कारिक्रम में हंगामा होने की सूचना है बास वित्रित करने पर भी एंट्री नहीं दी जा रहे की थी जिसके बाद आग्रोशित लोगों ने पत्राफ शुरू कर दिया लोगों ने कुरसियां और पानी की भोतले फेक नी शुरू कर दी तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं जिसके बाद पुलिस ने हलका बल प्रियोकर मामला शांत कराने की कोशिश की जोदपूर में सिंकर का ये कॉंसर्ट था कापी संख्या में युवा यहां पहुंचे हुए थे लेकिन लोगों की ये शिकायत थी कि उनके पास पास है उसके बावजूद उन्हें एंट्री नहीं मिल रही और लोगों ने यहां आपा भी फो दिया उससे में यहां लोग बोटले पेकने लगे हंगामा करने लगे पॉस्ट इंडिया पर ये एक्स्क्लूजब तस्वीरे आपको जोदपूर से दिखाय रहे हैं जहां कॉंसर्ट आयजित किया गया था लेकिन इस दोरान मिस मानेज्मेंट की चलते काफी हंगामा हुआ ये तस्वीरे देखे जहां लोग बोटले पेकने लगे फूटिंग करने लगे और इस दोरान वहां मौशूर पुलिस ने सिती सम्हालने के लिए हलका बल प्रियोग किया पंजाबिस सिंगर मिलन गाबा का ये कारिक्रम था ये कॉंसर्ट आयो चित दिया था जिसमें काफी संख्या में यूथ पहुंचवा हुआ था काफी लोग पहुंचे कुछ लोगों की शिकायत रही कि उन्हें पास मिले हैं बावजूद इसके उन्हें एंट्री नहीं दी जा रही इसी वर्षा से उन्होंने हंगामा करना शुरू कर दिया लोगों में गुस्सा था इस पीच कॉंसर्ट में और कोई दिक्कत ना हो इसके चलते पुलिस ने भी शुरुवात में मामला शांत कराने की कोशिश की लेकिन जब लगातार हंगामा बढ़ता गया तो पुलिस ने भी हलके बलका प्रियोग कर इस हंगामे को शांत कराने का प्रियास किया पस्वीरे आपको दिखा रहे हैं फॉस्ट अंडिया पर ये एक्स्क्यूजिव तस्वीरे जूत्पूर में आयजित हुए एक कॉंसर्ट की जहां सिंगर को सुनने के लिए इस कॉंसर्ट को अटेंड करने के लिए काफी संख्या में युवा पहुंचे हुए थे तस्वीरे देखे कि सरा से कुर्सियां उच्छानी जा रही हैं बोतले फेखी जा रही हैं हंगामा किया जा रहा है फुलिस ने भी जरान स्थिती पर काबू करने के लिए हलके बलका प्रियोग किया लोग काफी एक्साइटेड थे सिंगर को देखने के लिए इस कॉंसर्ट को अटेंड करने के लिए अलाकि ये भी कहा चा सकता है कि फीड को ठीक धन से मैनेज नहीं किया गया अंदर गुंजाइश नहीं थी और लोगों किये शाद इस वज़ह से पास होने के बावजूद लोगों को एंट्री नहीं मिली रैसे में लोगों का गामा करना यहां स्थिती और ज्याता भी ग पॉर्सिया पे की पानी की बोतले उछा दी हूटिंग करनी शुरू की रड़ू